ज्वाला देवी सरस्वती विद्या मंदिर इंटर कॉलेज सिविल लाइंस में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर आहूत किए गए योग दिवस के अवसर पर प्रातः काल पाँच तीस बजे से छात्र छात्राओं, शिक्षकों, अभिभावकों एवं गणमान्य नागरिकों का समूह लगभग नौ सौ पचास की संख्या में योगासन करने के लिए विद्यालय परिसर में उपस्थित हुआ। कार्यक्रम का शुभारंभ मां सरस्वती के सम्मुख गणमान्य अतिथियों द्वारा दीप प्रज्वलन कर किया गया। तत्पश्चात विद्यालय के शारीरिक आचार्य विनोद सिंह ने विद्या भारती द्वारा निर्देशित योगासन का शुभारंभ किया। विद्यालय के में योग एवं आसन की नवीन विधाएं सीखने की लालसा दिखी। योग दिवस के अवसर पर मुख्य अतिथि के रूप में प्रयागराज विकास प्राधिकरण में एस डी एम आलोक कुमार पांडे एवं क्षेत्रीय सह संगठन मंत्री डॉक्टर राम मनोहर तथा विशिष्ट अतिथि के रूप में सह मंत्री चिंतामणि सिंह, प्रदेश निरीक्षक शेषधर द्विवेदी एवं क्षेत्रीय खेलकूद प्रमुख जगदीश सिंह उपस्थित रहें। विद्यालय के प्रधानाचार्य विक्रम बहादुर सिंह परिहार ने उपस्थित छात्रों को योग विधा से होने वाले लाभों की जानकारी देते हुए कहा, यह हमें अपने जीवन में स्वस्थ एवं निरोग रहना है तो हमें योग को अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाना होगा। योग प्रशिक्षक विनोद सिंह एवं अजीत सिंह ने योग एवं आसन की विभिन्न विधाओं का प्रशिक्षण देते हुए छात्रों को उनसे होने वाले शारीरिक एवं मानसिक लाभों के बारे में बताया तथा लगभग एक घंटे का योगाभ्यास कराया। आलोक पांडेय ने अपने संबोधन में कहा कि आज हम सभी यहाँ योग दिवस मनाने के लिए एकत्र हुए हैं। योग केवल शरीर की कुछ मुद्राओं या आसन तक सीमित नहीं है, बल्कि यह हमें स्वस्थ और संतुलित जीवन जीना सिखाता है। यह हमें अपनी सांसों, विचारों और भावनाओं को नियंत्रित करना सिखाता है, जिससे हम सभी परिस्थितियों में शांत रहना और अपना ध्यान केंद्रित करना सीखते हैं। विद्या भारती के क्षेत्रीय सह संगठन मंत्री डॉक्टर राम मनोहर ने सभी को संबोधित करते हुए कहा कि पतंजलि के अष्टांग योग, यम नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि में आसन स्थिर सुखिति आसन का महत्वपूर्ण स्थान है। आज अपने ही सीमित स्वार्थ एवं इंद्रिय सुख में लिप्त वर्तमान समाज से आए हुए विद्यार्थियों के जीवन में योग जीवन मंत्र को समायोजित करने की अनिवार्य आवश्यकता है, तभी हम राष्ट्र निर्माण व भारत निर्माण के सपने को साकार कर सकेंगे। कार्यक्रम में उपस्थित शिशु मंदिर व विद्या मंदिर के आचार्य आचार्या, विद्या भारती के पदाधिकारीगण, कर्मचारी, मातृशक्ति, अभिभावक बंधु भगिनी एवं अन्य गणमान्य लोगों ने भी योग क्रिया में प्रसन्नता पूर्वक प्रतिभाग कर कार्यक्रम को सफल बनाया।